नमस्ते बच्चों, वेलकम तो अवर उनलाइन ग्लास, तोड़े वेज नूम्बर शिक्स्टी एट, इन दिस पेज नूम्बर, वेज लॉर्न तॉलिस्ट एन शॉटेस्ट, अजॉटेस्ट एन शॉटेस्ट, अजॉटेस्ट, हमने क्या पढ़ा था, तॉल एन शॉट, सकते हैं, तॉल इसट एन शॉटेस्ट, इस मादे जक्तों बिर दिसमें च्चाहिए, दिये गये हैं, तो इसमें सब में, यानि टॉल तो हमें इसे भी बोल सकते हैं, He is tall, but more than taller, मतलब tallest, जो tallest होता है न, बच्चो, सबसे tallest है, जो सबसे बड़ा है, वो कुंसा है, वो हमें find out करना है, और जो सबसे shortest, यानि shorter than नहीं, यह shorter than नहीं, जो सबसे shortest है, वो हमें find out करना है, तो बच्चो, आज हमें इसमें यही find करेंगे, यहाँ पर देखिए, color the box below the tallest dog, अब हमें यह जो picture के नीचे box दिये गये हैं, इन box को color करना है, but कौन से picture के नीचे वाले box को, below the tallest dog, जो tallest dog, यह भी tall है, but he is not much more tallest है न, इससे taller यह है, और last में सबसे taller यह है, tallest है, यह tallest है, जो है न, उसके नीचे वाले box को हमें, अपनी पैंसिल से बच्चो color करना है, ठीक है, इस तरह से हमारा यह box color हो गया, अब हमें क्या कहा जा रहा है, color the box below the shortest tree, अब यहाँ पे देखो, tree है, three types of tree है, यह इदम taller है, tallest, यह भी tall है, बट shortest, यहने सबसे छोटा, he is shorter than this, यह shorter है इससे, है न, यह थोड़ा shorter है, इस वाले tree से, बट shortest कौन सा है, जो सबसे छोटा है, तो हमें कौन से box को color करना है, जो shortest है, तो shortest tree कौन सा हो गया, बच्चों, यह जो है, हमारा shortest tree हो गया, ठीक है, आप, हमें, देखी, हमें, यह सब compare करना है, है न, तभी compare करने से हमें पता चलेगा, which one is shortest, which one is tallest, color the box, below the shortest pillar, जो shortest, देखो, सबसे tallest pillar कौन सा है, यह, and shorter than this pillar, हाँ, this pillar is shorter than this tallest one, यह सबसे tallest है, उससे छोटा यह है, और shortest बोलेंगे, तो सबसे छोटा कौन सा है, जो सबसे छोटा बोलेंगे, तो यह, जो pillar है, न, यह सबसे छोटा है, तो color it, इस तरह से हमें यह box को भी color करना है, ठीक है, तो इस तरह से यह हमारा tallest and shortest का concept clear हो चुका है, I hope आप लोग को भी समझ में आ गया होगा, अब हम अपने अगले online class में मिलेंगे, तब तक की भी नमस्कार,